ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। यह एक उपाय चुपचाप से कर लेना। पांच काली उड़द की दाल के दाने घर में इस जगह पर रख देना, रातों रात आपकी गरीबी और निर्धनता दूर हो जाएगी। मां लक्ष्मी की असीम कृपा आपके ऊपर बरसेगी और कभी भी आपको अपने जीवन में धन की कमी नहीं होगी। तो देखिए, हमेशा की तरह वीडियो बहुत ही खास है, क्योंकि उड़द की दाल के पांच दाने वाला ऐसा उपाय आपको बताएंगे जिसे आपको अपने घर पर करना है और इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं। इस उपाय को करने से आपके जीवन में विशेषकर अगर धन की कमी है, आप चाहते हैं कि आपके जीवन की निर्धनता और गरीबी जल्दी से जल्दी दूर हो जाए और हमेशा आपके ऊपर मां लक्ष्मी की कृपा बरसती रहे, आपके कार्यों में कभी कोई अड़चन न आए, तो आपको विशेषकर यह पांच काली दाल के दानों वाला उपाय करना है। इसी के साथ आपको बता दें, जो लोग अपने जीवन में शनि की साढ़े साती से परेशान हैं, शनि ढैया से परेशान है, शनि की कोई भी महादशा अगर उनकी कुंडली में चल रही है, या फिर अगर आपको नहीं भी पता है कि आपकी कुंडली में शनि की साढ़े साथी है, शनि ढैया है या कोई वास्तु दोष है, कुछ भी आपको नहीं पता है, फिर भी आपको उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारी चीजें हमारे जीवन में होती हैं, ठीक है ना। बहुत सारे लोग हैं जिन्हें जानकारी नहीं होती है और जब तक आपको उस चीज की जानकारी नहीं होगी तब तक आप उसका उपाय नहीं करेंगे, और उपाय नहीं करेंगे तो आपके जीवन के जो दुख हैं, जो कष्ट हैं, चाहे फिर वो पैसे को लेकर हैं, चाहे फिर वो धन को लेकर कर, वो आपके जीवन से दूर नहीं होते हैं। और उपाय आप कर लेते हैं तो इससे कभी भी आपको घाटा नहीं होता है, कोई नुकसान नहीं होता है, हमेशा उसका अच्छा ही फल आपको मिलता है। भगवान की कृपा ही आपको मिलती है, उनका आशीर्वाद ही आपको मिलता है। तो अगर जीवन में दुख बहुत ज्यादा है, कष्ट बहुत ज्यादा है, तो देखिए कोई ना कोई चीज तो ऐसी आपके जीवन में है जिसकी वजह से आपके जीवन में लगातार दुख आ रहे हैं, लगातार कष्ट आ रहे हैं, लगातार धन की हानि हो रही है, घर में कोई ना कोई व्यक्ति बीमार है। अगर घर में कोई एक व्यक्ति भी ऐसा है ना जिसकी दवाई चल रही है, तो मान के चलिए कुछ ना कुछ तो आपके घर में ऐसा है, कोई ना कोई चीज ऐसी है जिसकी वजह से आप अपने जीवन में इतने ज्यादा कष्टों का सामना कर रहे हैं। तो जो लोग कर्जे जैसी समस्याओं से भी परेशान हैं, उन्हें भी ये उपाय करना चाहिए और उन लोगों के लिए तो बहुत ही उत्तम है जो कहते हैं कि हमारे कार्यों में अड़चन बहुत आती है और हमारा कोई काम नहीं बन पाता है और शनि की साढ़े साथी शनि ढैया से भी आपको छुटकारा मिलता है, शनि की महादशा से भी आपको छुटकारा मिलता है। तो देखिए शनि देव जो है ना, काली दाल शनि देव से भी जुड़ी हुई है। साथ ही साथ काली उड़द की दाल के जितने भी उपाय हैं यह शनिवार के दिन भी किए जाते हैं और भी बहुत सारे दिन होते हैं जिनमें आप इन उपायों को कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको बता देते हैं कि आपके किचन की काली उड़द की दाल आपके जीवन को बहुत अच्छा बना सकती है, आपके जीवन की निर्धनता को दूर कर देती है। तो बात करेंगे सबसे पहले उपाय की जो कि आपको करना है काली उड़द की दाल से। तो देखिए जो पहला उपाय आपको बताने जा रहे हैं इसका लाभ यही है कि कोई भी अगर घर में ऐसा व्यक्ति है जिसे नज़र दोष लगी है, जिसकी तबीयत बहुत खराब रहती है और वह व्यक्ति अगर कोई काम को करने जाता है उसका काम नहीं बनता है। कहने का मतलब है अगर कोई बीमार है, कोई व्यक्ति ऐसा है जिसका काम नहीं बन रहा है, कोई बहुत ज्यादा कर्जा ले चुका है, तो हर प्रकार के मनुष्य को इस उपाय को करना है जो भी आपके घर में है। तो देखिए उपाय को करने के लिए आपको थोड़ी सी दाल लेनी है। कौन सी उड़द की साबुत दाल लेनी है, टूटी हुई दाल नहीं लेनी है, ठीक है ना। अब जो भी व्यक्ति आपके घर में है, आपको लगता है कि इस व्यक्ति को बहुत नजर दोष है, उसके ऊपर से आपको सात बार, ठीक है ना, उस दाल को घुमाना है, उसके सर के ऊपर से, ठीक है ना, उल्टी दिशा में घुमाना है, एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज नहीं, ठीक है ना। जैसे घड़ी की सुई को हम उल्टा कर द उस तरह से आपको घुमाना है और किसी भी चौराहे पर आपको शाम के समय में इसे रख देना है, चुपचाप रखना है। जब आप ये उपाय करेंगे आपको बिल्कुल भी पीछे मुड़कर नहीं देखना है, सीधे रखकर अपने घर पर चले आना है। कितना भी बड़ा नजर दोष हो जल्दी से जल्दी दूर हो जाता है और आपके जितने ने भी काम होते हैं जिसमें अड़चन आ रही होती है वह आपके बनने लगते हैं। तो चलिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं पांच काली उड़द की दाल के दाने आपको अपने घर में किस जगह पर रखना है, उपाय को कैसे करना है और कैसे यह उपाय आपके जीवन के कार्यों में आ रही रुकावट को दूर कर देगा। आपके जीवन की हर प्रकार की मुसीबत, हर प्रकार की परेशानी और दिक्कतों को दूर कर देगा और शीघ्र ही आप देखेंगे कि आपके घर में धन आना भी शुरू हो जाएगा, धन रुकना भी शुरू हो जाएगा और धन की वृद्धि भी शुरू हो जाएगी। मतलब मतलब आपका पैसा जो है ना वो बहुत तेजी से बढ़ना शुरू हो जाएगा, क्योंकि उपाय ही इतना चूक है। देखिए जब भी कोई उपाय आप करते हैं ना, पूर्ण सच्ची श्रद्धा के साथ आपको उपाय करना होता है, वो उपाय आपका जरूर सफल होता है। जो दूसरा उपाय आपको बताने जा रहे हैं, इस उपाय को भी आप किसी भी दिन कर सकते हैं, ठीक है ना। इसमें।
ऐसा नहीं कि आपको दिन देखना है, शनिवार के दिन कर लें, कोई से भी दिन आप कर लें। तो देखिए आपको क्या करना है, पांच काली उड़द की दाल के साबुत दाने लेनी है, एक भी दाना उसमें टूटा हुआ ना हो, खंडित ना हो, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, शाम के समय में यानी संध्या काल में, संध्या का मतलब जब शाम हो जाती है ना, चार बजे के बाद का जो टाइम होता है, पाँच से लेकर सात बजे के बीच का टाइम, इसे ही हम शाम बोलते हैं। तो आपको शाम के समय में यह काली उड़द की दाल के पांच दाने अपने घर के बाहर, मुख्य द्वार के बाहर आपको फैलाकर रख देना है, ठीक है ना। पांच दाने पांच जगह पर, पांच जगह का मतलब आसपास ही रख देंगे और फैलाकर रख देंगे। सिर्फ इतना उपाय आपको करना है। तो देखिए इस उपाय को करने से सबसे पहले तो आपके काम में यानी कि जो भी आप काम करते हैं उसमें कभी रुकावट नहीं आएगी, पहली चीज। दूसरी चीज की जिस काम को लेकर आप बहुत परेशान थे कि मेरा यह काम बिगड़ता बहुत है, हो नहीं पाता है, उसमें काम होगा भी, बनेगा भी और उसमें आपको बहुत तरक्की, बहुत सफलता मिलेगी। आप देखेंगे कि जिस काम को आप कर लेंगे, इस उपाय को करने के बाद जिस काम को आप पूरी लगन से सच्ची श्रद्धा और मेहनत के साथ कर लेंगे, भगवान पर विश्वास रखकर कर लेंगे, उसमें आपको सफलता मिलेगी। दिन दुनी रात चौ अग्नि आप तरक्की की करने लगेंगे, इतना ज्यादा महत्व होता है यह पांच काली दाल के दाने वाले उपाय का। तो बहुत ही उत्तम और विशेष उपाय है, आपको ये उपाय करके जरूर देखना चाहिए। जो भी दिन आप करें, मान लीजिए आपने शनिवार के दिन किया तो आप पांच शनिवार करें, ठीक है ना। जिस दिन भी कर रहे हैं पांच दिन लगातार आपको करना है। लगातार का मतलब पांच शनिवार लगातार, पांच मंगलवार, जिस जब भी करें आप ये उपाय, ठीक है ना। चलिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की। अब तीसरा उपाय जो है ये विशेषकर उन लोगों के लिए है जो कोई भी नया काम शुरू कर रहे हैं या जिनका काम है चल नहीं रहा है, बहुत मेहनत कर रहे हैं लेकिन उसका फल नहीं मिल रहा है, है ना। बहुत सारे लोग होते हैं, कहते हैं हम यह काम करने चाह रहे हैं और हम चाहते हैं कि हमारा ये नया व्यवसाय बहुत अच्छा चले, इसमें कभी घाटा ना हो, है ना, या हम यह करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, तो उनको क्या करना है। देखिए आपको काली उड़द की दाल के दाने लेने हैं, साबुत वाले लेने हैं, टूटे हुए नहीं लेने हैं, ठीक है ना। और जो भी आपकी दुकान है या जहां पर भी आप दुकान लेना चाह रहे हैं, आपने ले ली है और आप नया काम शुरू करने जा रहे, तब आपको क्या करना है, दोनों।
तरफ, दुकान की दोनों तरफ या ऑफिस की दोनों तरफ मुख्य द्वार पर थोड़ी थोड़ी सी काले उड़द के साबुत दाने रख देनी। तो देखिए जब आप इस उपाय को करते हैं, कोई भी नया काम आप करें, किसी भी चीज की आपकी दुकान हो, कोई ऑफिस हो, इससे क्या होता है कि आप जिस काम को करते हैं उसमें आपको बहुत सफलता मिलती है। हमेशा आप अपने जीवन में आगे जाते हैं। आपका जो भी कार्य क्षेत्र होता है उसमें कभी भी आपको मंदी यानी कि कभी भी अपने धन में कमी देखने को नहीं मिलती है। तो यह एक ऐसा उपाय है जो जितने भी लोग हैं ना नए नए तरीके से काम को शुरू कर रहे हैं या करने जा रहे हैं, या जिन्होंने अभी अभी शुरू किया है, एक दो महीने हुए हैं, एक दो साल हुआ है, उन्हें विशेषकर यह एक उपाय जरूर करना चाहिए। तो चलिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं अपने लास्ट उपाय की। और यह जो लास्ट उपाय है, यह उपाय है आपके विवाह में आ रही अड़चनों को दूर करने के लिए। कहने का मतलब है जो लोग कहते हैं कि हमारा विवाह होते होते रुक जाता है, रिश्ता होकर टूट जाता है, कुछ ना कुछ उसमें अड़चन आ जाती है, हमें नहीं पता कि ऐसा क्यों हो रहा है। देखिए बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारे लोगों के विवाह में बहुत सारी परेशानी आती है। उन्हें क्या करना है, शनि मंदिर में जाना है, शनिवार के दिन शनि मंदिर में जाना है, शनिदेव के मंदिर में, और काली उड़द की दाल उनको चढ़ाना है, साबुत वाली। सिर्फ इतना उपाय करना है, करके देख लीजिए आपके विवाह में जितनी भी समस्याएं आ रही होंगी, परेशानी आ रही होगी, बहुत जल्दी दूर हो जाएगी। क्योंकि साल 2024 शनि का साल है और शनि भगवान को आपने प्रसन्न कर लिया, कोई ऐसा काम नहीं है जो आपका बने ना। तो आज की वीडियो में बहुत ही अचूक उपाय आपको बताए हैं, हमेशा की तरह अच्छे से समझाने का प्रयास किया है। अगर फिर भी आपको कुछ पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। हमेशा की तरह आपको हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट सेक्शन में जयकारा आपको लगाकर हर हर महादेव।